गुड मॉर्निंग चिल्डरन, मेरे चैनल ओनलाइन स्टडी हप में आपका स्वागत है, प्यारे बच्चों, आज हम चोथी कक्षिया की हिंदी की पाठ्य पुस्तक जिल मिल का पाठ दो टपका को अच्छी तरह से रीड करना सीखेंगे और साथ ही इस कहानी को भी सुनेंगे तो देखिए बच्चों, यहां पर इस तस्वीर को ध्यान से देखिए, क्या दिखाई दे रहा है आपको, एक आदमी है और वो शेर की स्वारी कर रहा है, यह आदमी कौन है पता है, यह एक कुमहार है, तो बताओ, आप शेर की स्वारी कर सकते हैं क्या, डर लगता है, लेक ये सब हम इस कहानी में जानेंगे तो सभी बच्चे वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक देखना ताकि कहानी अच्छी तरह से समझ आ सके और इसका एक और भी फाइदा है बच्चो अगर आप वीडियो को सुरू से अंत तक देखेंगे अच्छी तरह से सुनेंगे, तो इस पार्ट के अभ्यास में आए हुए सभी पर्षनों के जबाब भी आप आसानी से दे पाएंगे, तो देखिए, शुरू करते हैं, एक था धोबी, जिसका नाम धनिया था, वहें लोगों के कपड़े धोया करता था, वहें बस्ती के बाहर जोपड़ी में रहता था, धोबी की जोपड़ी बहुत तुरानी थी, सावन भादों की जोरदार बारिस हो रही थी, उसे हर समय टपके का डर बना रहता था, लोगों के कपड़ों पर टपका पड़ जाए, तो आई भारी आफत, टपके का दाग धुलता भी तो नहीं, धन धनिया अपनी पत्नी से कह रहा था, क्या कह रहा था देखो सुनो, कि बड़े जोर की बर्खा हो रही है, बर्खा क्या होता है पता है बच्चों, बर्खा होती है बारिश, इतना डर मुझे शेर का भी नहीं है, जितना की टपके का है, यह बात सुनी सेर ने, जो धनिया की जोपड़ी के पिछवाड़े खड़ा था शेर ने सोचा टपका तो मुझसे ताकतवर है धनिया को भी मेरा इतना डर नहीं जितना टपकेता है अब आगे देखिए उधर एक कुमहार का गठाख हो गया था घटा टोप अंधेरा इतना कि हाथ को हाथ भी ना सूझे इसका क्या था कुमहार अपने गठे को खोसता आ गया धनिया के पिछवाड़े अंधेरे में उसका हाथ शेर पर पड़ा उसने सोचा कि उसका गठा ही खड़ा है और उस पर चड़ बैठा और उसके कान पकड़ लिए कड़कर बोला गठे के बच्चे यहां छिपा खड़ा है तेरी ऐ ऐसी गती बनाऊं कि याद करे सारी उमर शेर ने सोचा आगया टपका अब खैर नहीं वह सरपट दोड़ा कुमहार ने मनहीमन सोचा यहे गधा मेरे गधे जैसा तो नहीं है वहे तो मरील सा था लेकिन यहे तो मोटा ताजा है बिजली की तरह दोड़ता है खूब हाथ लग शेर जंगल की तरफ दोड़ा जा रहा था शैसा बिजली चमकी कुमहार ने गोर से देखा यहे देखकर उसके तो होस उड़ गए कि वहे गधे पर नहीं शेर पर बैठा है उधर शेर था कि तेजी से भागा चला जा रहा था अजीब बात थी कि सेर कुमहार से डर रहा था और कुमहार शेर से कुमहार सोच रहा था कैसे जान वजे रास्ते में एक बरगत का पेड था उसकी दाढ़ी धर्ती पर लटक रही थी शेर जब बरगत के पेड के नीचे से गुजरा तो कुमहार ने उचक कर बरगत की डाड़ी पकड़ ली शेर को अपनी पीठ हलकी लगी तो उसकी जान में जान आई वह और जोर से भागा वह दर रहा था कि कहीं टपका फिर ना आदवोचे उधर कुमहार सोचने लगा कि वह चिप जाए बरगत की खोव में उसने बरगत की एक खोव खोजी और चिप कर बैठ गया वह सोच रहा था कि रात यहीं काट लूँ परगत पर शेर चड़ नहीं सकता तड़के उठकर घर चला जाऊंगा उधर सेर था कि भागा ही जा रहा था उसके दिल में टपके का भै बैठा हुआ था आगे उसे बंदर मिला शेर की इतनी बुरी दशा देखकर बंदर ने कहा मामा मामा क्या बात है कहा भागे जा रहे हो धागले भांजे जंगल में टपका उतर आया है शेर ने हाफते हुए कहा ये बात शेर ने कही किसे कही बताओ बंदर से मामा क्या बात करती हूँ टपके से डर गए मैं तो इसे बड़े चाव से खाया करता हूँ बंदर ने हंसकर कहा अरे भांजे यहे वहट टपका नहीं है बहुत भेंकर बला है मेरे कान ऐसे जोर से पकड़े कि मुझे नानी याद आ गई शेर ने गहरी सांस लेकर कहा मामा दिखाओ तो सही कहा है वहट टपका बंदर ने पूछा आखिर रहे बंदर के बंदर ही शरारत के बगैट नहीं रहोगे चलो सेर ने कहा दोनों बर्गत की ओर चले कुमहार ने भौर के परकास में देखा कि शेर बंदर के साथ चला आ रहा है उसने सोचा कि बंदर उसे उपर से नीचे धके लेगा और शेर खा जाएगा वहे डर कर बर्गत की खोब में चिपकर बैठ गया और उसने अपने सिर पर पत्ते रख लिए शेर बर्गत के नीचे खड़ा था प्रकास फैल रहा था इस कारण शेर उतना डर नहीं रहा था सोचता था कि टपका आ ही गया तो भाब खड़ा होंगा बंदर चड़ गया बर्गत के पेड़ पर वहे बर्गत के बर्मटों को तोड़ तोड़ कर नीचे फैकता और पूचता मामा क्या यह है टपका अब शेर ने कहा भांजे जब टपके के काबु में आएगा तो तुझे क्या तेरे पूरे कुंबे को पता चल जाएगा ये बात किसमें कही शेर ने अब बंदर की उल्टी वुथी उचलता कूटता जा बैठा वहां जहां कुमहार चिपा बैठा था खो में कुमहार ने सोचा कि आगया सिर्परदुष्ट अब क्या करें बंदर की पूच खो के भीतर कुमहार के मुग के सामने लटक रही थी कुमहार ने सोचा कि बहुत बढ़िया अवसर हाथ लगा है अवसर चूक गए तो फिर क्या बात बनी उसने बंदर की पूच को जकड लिया अपने दोनों हाथों से अब बंदर वहां से उचल कर दूसरी टहनी पर जाने का प्रयतर करने लगा तो उससे वहां से हिला विना गया पूच भारी लगी उधर शेर ने कहा क्यों भांजे क्या हाल है अब बंदर भी डर गया उसने पूच छुडाने के लिए जोर लगाया कुछ जोर लगा बंदर का और कुछ जोर लगा कुमहार का पूच उखडवा बैठा बंदर और धम से आपड़ा नीचे शेर पहले ही भाग खड़ा हुआ था बंदर भी उठकर भागा दोनों भागती भागते दूर निकल गए शेर बोला क्यों भांजे आगया ना काबू में टपके के अब बंदर ने हाफ़ते हाफ़ते कहा मामा कोन कहता है कि वह टपका था वह तो पूच उखाड था तो बच्चो कैसी लगी कहानी अच्छी लगी ना इसको सुरू से लेकर अंत तक आपको देखना है ताकि इसमें जितने भी अभ्यास में आने वाले क्यूशन आंसर है जैसे कि ये देखिए इन सभी क्यूशन आंसर के आप आसानी से जो है आंसर दे पाएं और बच्चो एक और बात अगर आपने मेरी चैनल ओनलाइन स्टडी हब को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लेज उसे भी सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मैं अपनी जितने भी वीडियो बनाती हूँ बनाते ही मेरी चैनल ओनलाइन स्टडी हब पर अपलोड कर देती हूँ ताकि आप सभी बच्चे इन वीडियो की सहायता से अच्छी तरह से पढ़ सकें और समझ सकें तो बच्चो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नई वीडियो में क्या करवाने वाली हूँ मैं आपको पता है नेक्स्ट वीडियो में इस टकका पार्ट में आए हुए जितना भी अभ्यास हैं इसके क्यूशन आंसर हैं, अधर एक्टिवीटीज हैं, वर्ड मिनिंग हैं वो सब अच्छी तरह से आपको समझाने वाले हूँ तो बच्चो फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए बाई